चुनाओ बहुत दूर नहीं है और कुछ लोगों को घबराहट हो रही है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के ये दो वाक ही काफी हैं। अगले 90 दिन का चुनावी माहौल बताने के लिए ये आप समझी गए होंगे। नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स बदल दी। कॉंग्रेस के बड़े बड़े नेताओं को राम नाम जपना ही पड़ा। संसद में खड़े होकर कहना ही पड़ा वो सनातनी हैं, रोज पूजा करते हैं। 2024 के चुनाओं का मैंड़ेट जनवरी के एक डेट और फरवरी के एक डेट से खरीब करीब तै हो चुका है। फरवरी के सर्वे ये बता रहे हैं कि नरेंदर मोदी 400 की तरफ ही जा रहे हैं और विरोधी पूरी ताकत लगा ले तब भी 1.500 से नीचे आ रहे हैं। मोदी ने ऐसा क्या जादू कर दिया, ऐसा क्या कह दिया कि undecided voters फरवरी में ही तै कर चुका है। जो वोटर आखरी वक्त तक फ्रेंस पर बैठा रहता है, वो अपना मन बना चुका है। राम मंदिर प्रस्ताव पर ही चुनाओ जीत जाएंगे मोदी। अगर मन में कोई शक है तो 24 मिनट में 24 का पूरा मूट समझ लीजिए। राम मंदिर में कितना वोट है? क्या राम मंदिर में 370 सीट दिलाने का वोट है? अगर राम मंदिर में 370 सीट वाला वोट है तो ये वोट उस वक्त क्यों नहीं मिला जब राम रथियात्रा निकाली गई? ये वोट उस वक्त क्यों नहीं मिला जब अयोध्या में विवादित धाचा गिरा गया? ये वोट उस वक्त क्यों नहीं मिला जब मैनिफेस्टों में राम मंदिर का मुद्दा रखा गया? राम मंदिर में 370 सीट वाला वोट नहीं है राम मंदिर में 19 फीजदी से 22 फीजदी वोट है BJP को इतना वोट तब भी मिला था जब राम मंदिर आंदूलन चला था यह वोट तब भी मिला था जब जंता ने BJP को रिजेक्ट कर दिया था राम वोट से लोग सभा की 160 से 182 सीटे मिलती हैं राम वोट से नरिंद्र मोदी का 370 वाला टार्गेट पूरा नहीं होता बलकि 200 सीटे अन्य चीजों से आती हैं इसलिए मोदी किसान को लाते हैं जाट को लाते हैं महिला और बेनिफिशेरी को लाते हैं आज राम मंदीर को लेकर दे हैं राम सबसे बड़े फेवी कौल हैं मोदी राम नाम से ही सब को जोड़ रहे हैं आज राम मंदीर को लेकर के इस सदन ने जो प्रस्ताव पारिक दिया है विदेश की भावी पीजी को इस देश की बुल्यों पर परवर्दे की सम्वेधानिक शक्ति देगा यह सही है कि हर किसी में यह सामर्त नहीं होता है कि ऐसी चीज़ब है तो कोई हिम्बत दिखाते हैं कुछ लोग मैदान छोड़के बाग जाते हैं इस्थान काल और परिस्थिती देखकर जगह तारीख और समय चुनकर नरिंद्रमोदी की पार्टी ने एक जटके में माहौल राम्मय कर दिया 24 के चुनाव का नगारा बजने से पहले संसद में भी राम, विधान सभा में भी राम, मंदिर में भी राम और सडक पर भी राम हर किसी में ये सामर्त नहीं होता है कैसी चुजब है तो कोई हिंबत दिखाते हैं, कुछ लोग मैदान छोड़के भाग जाते हैं राम और राम के चरीत्र को फिर से प्रस्ताफित करने का काम 22 जन्वरी को हुआ है, मोदी जी के हाथ से हुआ है बुलो जै शिरी राम, जै शिरी राम, जै जै शिरी राम, जै शिरी राम जिस प्रकार से कांग्रेस ने उस समय जै राम को न कारा, भगवान राम को न कारा, आज उनकी ये इस्तिती है 24 के चुनाव में बीजे पी की तैयारी का लेवल ये है चुनाव से दो महिना पहले राम का नाम एकदम लाउड एंड क्लियर सुनाई दे रहा है संसद में मोदी और विधान सभा में योगी जब आते हैं तो जैशी राम का नारा लगना आम हो गया है जिन लोगों ने 22 जनवरी को राम मंदिर में हुई प्राण प्रत्रिष्ठा का नियोता ठुकरा दिया था उनको दस फरवरी का ये दिन देखना पड़ा नरेंद्र मोदी के प्री पॉल शो की ओपनिंग राम से हुई प्री पॉल शो की क्लोजिंग भी राम से हुई बीच में मोदी ने सारी पिक्शर दिखा दी उन्नीस दिन पहले 22 जन्वरी को नरेंद्र मोदी 303 पर थे उन्नीस दिन बाद 10 फरवरी को मोदी 370 पर दिख रहे हैं जैसे टीचर डस्टर रगा कर ब्लैक बूर्ड साफ करते हैं वैसे ही नरेंद्र मोदी ने इंडिय अलाइंस को साफ कर दिया जोड तोड गुड़ा भाग अभी तो ये इलेक्शन का स्टार्टिंग पॉइंट है लोग सभा में कॉंग्रेस की स्थिती ये हो गई है कि उसके पास अधीर रंजन चौधरी और गौरो गोगोई से आगे कोई बोलने वाला नहीं है ये नेता भी जब मुँखोलते हैं तो फायदे से ज्यादा नुक्सान करते हैं जब भगवान राम ने रावन का निधन किया कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी को अगर कोई बड़ी लाइन खीचनी होती तो संसद में पर्फेक्ट मौका था राहुल संसद में आ सकते थे उनकी न्याय आत्रा वैसे भी रुकी हुई है राहुल ब्रिक पर हैं वो लोग सभा में होते तो कॉंग्रेस का पक्ष रखते लेकिन राहुल नहीं आए संसद में कॉंग्रेस की सीटें खाली रहीं सुनिया गांधी लोग सभा में जरूर बैटी रहीं लेकिन उन्होंने कुछ नहीं हो रा नरिंद्रमोदी के बाकी सियासी शत्रू सीन से खायम है गौर कीजिएगा कॉंग्रेस ने इस सत्र का बायकॉट नहीं किया नरिंद्रमोदी को डिस्टर्ब नहीं किया संसद में हला नहीं किया वजध्यान से सुनते रहे शायद कॉंग्रेस नेताओं ने प्रधानमंत्री की उस्चेतावनी की गंभीरता समझ ली कि अगर इस बार हंगामा करोगे तो पब्लिक माफ नहीं करेगे पहला लेयर राम का 180 सीट से नीउ बनती है दूसरा लेयर किसान का इससे 50 सीटें आती है तीसरा लेयर जवान का इससे 40 सीटें आड होती है चौथा लेयर महिला का इससे भी 30 सीटें आड होती है ये चार लेयर मोदी को 300 तक ले जाते है पांचवा लेयर बेनिफिशेरी का है 30 सीटे जोड़ कर ये वोट मोदी को 330 तक ले जाता है चटा और टॉप लेयर मोदी लेयर है ये प्रधान मंत्री का जादू ही वोट है जो मोदी को 370 तक लिजाएगा क्या राजनीत में जादू होता है? क्या ऐसा हो सकता है? हाँ हो सकता है अभी दो महीना पहले MP राजस्थान और 36 गड़ में भी जादू ही हुआ था लोग सभा में राम मंदिर वाले प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुवात भागपत से जाट सांसद सत्यपाल सिंग ने की जिनको अगले चुनाओं में टिकट मिलना कनफर्म नहीं है अपने टिकट पर संकट है लेकिन पार्टी का काम करना है दो हजार साथ के अंदर जब रामिस्फर्म और सिरलंका के बीज में राम सेतु के निर्मान का प्रोजेक्ट ते तैयार हुआ उस समय के जो सरकार थी उस समय के कांग्रेश सरकार ने उनके संस्कृति मंद्राले ने उस्तम नाले में जाकर की एक सपत पत्र दिया और सपत पत्र ये दिया कि भगवान राम नाम का कोव्यक्ति इस धर्पे पर पयताना हुए राम जो гор庫 ने की शीक अदि इस प्रकार से कांग्रेश में उस समय जाए राम को न का रा भगवान राम को न का रा आज उनकी ये इस्त्तित है ठीक उसी समय राजसभा में बागपत के अगले संभावित सांसद जेंत चौधरी जाट और किसान के मुद्दे पर कॉंग्रिस की बखिया उध्यड रहे थे जेंत आज सत्ता पक्ष की तरफ बैठे थे मतलब एंडी एलाइंस में जेंत की एंट्री कन्फर्म हो गई है अब मैं ये भी मानता हूँ दस साल मैं विपक्ष में रहा हूँ कुछी देरे सदन में मैं इस तरफ बैठा हूँ लेकिन मैंने देखा है कि दस साल में जो आज सरकार है इनकी कारिश हैली में भी चोहदी चलन सिंग के विचारों की जलक है जब आदरनी प्रधान मंत्री जी ग्रामी इन छेतर में सोच की दुर्विवस्थाओं पे प्रकास डालते हैं जब महिला सोचती करण को अपना प्लैटफॉर्म भारत सरकार बनाती है और गांगाओं में जागृत्ती पैदा करती है तो मुझे उसमें चोहदी चलन सिंगी की बोली यादा रहती सांसदों के इस सदन की कारवाई के दोरान दुर्विवार को लेके बहुत दुखी हूँ आपने मेरी नहीं देश की भावनाओं को व्यक्त किया सभवपती जी आपने मुझे संरक्षन दिया बड़ी अचमबा मुझे होती है कि हम चोहदी चलन सिंग जैसी शक्सियत को किसी गट जोड के बनने और तोडने और चुनाब लडने और जीतने तक सीमित रखना चाहते है राज सभा में चोधरी चरण सिंग को भारत रत्म देने पर चर्चा के दोरान सभापती ने चोधरी चरण सिंग के पोते और आर एलडी मुखिया जैन्त चोधरी को बोलने का मौका दिया तो कॉंग्रिस को मिर्ची लग गई खरगे राजसभा के सभापती और वाइस प्रेजिडेंट जगदीब धनकड से ही उलच पड़े धनकड ने वहीं खरगे की क्लास लगा दे That someone should appreciate bharata dinu Chodhi Chalundsing the rule is in being me I have done it consistently I read rule books don't use this language sir don't use this language I don't want to create a belief don't use this language no I will not tolerate an incentive Chodhi Chalundsing I will not insert Chodhi Chalundsing मेरी नहारे भी Cliffhope अचर्बरा करा नहाए नहीऽ अओर नहीज जातिầy का कौुझ्छ नहीं मुझ्डू हराई छूचर्थियोग? तो फिस व्लत गिवे हैरा हां, रागले मेरी नहीं थे नहींगूर। आज के दिन हर किसान के दिल पर आप चोट कर रहे हो, उसके दिल को धहका रहे हो, चोधरी चलंज ऐसे वेक्टित्र के उपर इस परकार का बातावरेन हाउस भी करना, हो और हैट शुल गो इन शेम, मैं खुद बीज़ेतों दुखी हूं। कॉंग्रेस राम के नाम पर पिटी, कॉंग्रेस किसान के नाम पर पिटी, कॉंग्रेस जाट वोट के फ्रन्ट पर पिटी, कॉंग्रेस के अलाइंस पार्टनर छुटक गए इसलिए कॉंग्रेस चाती पीट रही है बीजेपी तो छोड़िये अब बीएसपी के सांसद भी कहने लगे हैं राम का विरोध छोड़िये वरना हाल और बुरा हो जाएगा देश के जो खुशी का लहर दोड़ी पूरे देश में जो ये महुसम मनाया गया ये बहुत खुशी की बात थी और मैं अपने साथियों से जो भी पक्समे कॉंग्रेस पार्टी के लोग बैठें कहना चाहता हूँ कम से कम इस बात का तो विरोध मत करो अगर इस बात का विरोध करते हो तो जब देश में विधान सभाव में चुनाव होते हैं फिर क्यों मंदिरों में जाते हों क्यों जनेव पहनते हैं और बगर मतलब की अगर बातों का विरोध करोगे 1913 में जब ये लेजिसलेचर सिस्टम शुरू हुआ कलकत्ता में वो देश एक और था 1947 में जब देश आजाद हुआ वो एक देश और है 1952 से जो शुरुआत हुई वो एक देश और था और आज 2024 का देश और है राहुल गांधी जिस दिन मणिपूर से चले थे उस दिन उनके साथ 28 दलों वाला गड़बंधन था राहुल बंगाल पहुँचे तो ममता छिटक गए राहुल के बिहार पहुँचने से पहले नितीश कुमार अलग हो गए और अब राहुल के यूपी पहुचने से पहले जैंत चौधरी अलग हो गए राहुल गांधी 28 से 25 पर आगए इस से कॉंग्रिस का पूरा कॉन्फिडेंस हिल गया है खत्रा 40 से भी नीचे पहुच जाने का है दूसरी तरफ नरेंदर मोदी हैं बीजेपी की कोरियोग्राफी से मोदी की प्लैनिंग का अंदाजा लगाईए संसद में जैंत चौधरी, जैदीब धनकड और यूपी विधान सभा में योगी आधितनात सबने मिलकर जाट और किसान का मुद्दा दुनों हाथों से पकड़ लिया योगी को मालूम है कि जाट वोट हड़ जाने से विश्टर्ण यूपी में अखलेश की ताकत आधी रह गई है अब योगी अखलेश के चाचा शिवपाल पर डोरे डाल रहे हैं जिससे मैनपुरी का गढ़ भी तोड़ा जा सकी यह स्थिती आज उनकी हो चुकी है कोई साथ में आने को तैयारी नहीं है क्योंकि सबको मालूम है कि पता नहीं कहां किसको धोका दे दे तो चाचा शिवपाल जानते ही थे कि इसलिए क्या होने जा रहा है यूपी में बीजेपी सचमुच 80 बटा 80 के प्रोजेक्ट पर काम कर रही है अगर चाचा ने पाला बदल लिया तो सपा के लिए मैनपुरी का गढ़ भी नहीं बचेगा नरेंद्र मोदी दिल्ली से बड़ा गेरा बांध कर चल रहे हैं सेंट्रल थीम हिंदू वोट की है लेकिन उसमें जातियों को भी जोड़ा जा रहा है राम से निशाद भी जोड़ते हैं राम से शबरी भी जोड़ती हैं राम उत्तर और दक्षिण को जोड़ने वाले सेतू हैं मोदी की पार्टी ने वक्ताओं को चुनने में इसका भी ध्यान रखा उस राम जन भूमी अंदोलन से जुड़ी होने के नाते मैं आज इस नए सदन में नए प्रस्ताओं को समर्थन देते हुए देश के सच्छी प्रधान मंत्री जी का संतों की तरफ से देश की जनता की तरफ से अभिनंदन करती हूँ बंदन करती हूँ मानिनिया सबबपती महोदे साइद मुझे लग रहा है गोरो गोगई जी ने गोली चलाने की बात कही साइद मुझे उनको याद दिलाना पड़ेगा जब कार सेवकों के उपर इनकी सरकार के समर्थन में रहे इनके साथ में है इंडिया के गर्वन्नन में है क्या एक बार भी कांग्रेस ने उनकार सेवकों की छातियों से जो रक्त वहां था अयद्ध्या की गलियां रक्त रंजित थी सवापती महोदे में वहां थी क्या कभी इस कांग्रेस ने खेद प्रकट किया संसद में राम मंदिर पर प्रस्ताव से दो काम हुए एक तो हिंदू वोट जुडा दूसरे कटर पंथियों की प्रतिक्रिया से ध्रुवीकरण की संभामना बढ़ी ध्रुवीकरण से भी मोदी का ही फायदा है लेकिन ध्रुवीकरण कराने का दोष मोदी पर नहीं लगता कुछना चाहरा हूं कि क्या मोडी सरकार एक समुधाय एक मजभ की सरकार है या पूरे देश के मजभ को मानने वालों की सरकार है जिसको नहीं मानने उनकी सरकार है हमको बता दीजे उन्चास में धोका हुआ छीएसी में धोका हुआ बयानवे में धोका हुआ दो हजार उन्नीस को हमेशा ये कहा गया कि तुम को भारत के शहरी बरकरार रहने के लिए एक बहुत बड़ी खीमत तुम को चुकानी पड़ेगी अच्छा बलके मैं तो मर्यादा पुर्शत और राम की इज़त करता हूँ मगर मैं नाथुराम गोट्से से नफुरत करता हूँ मेरी नसले नफुरत करती रहेंगी क्योंके नाथुराम गोट्से ने उस शफ़को गोली मारी जिसके जबान से आकी लफ़न निकले हिराम मेरी फिकर में मेरा इमान मुझे कहता है कि जिस जगा पर मस्जिद थी है और रहेगी बाबरी मस्जिद है और रहेगी बाबरी मस्जिद जिन्दाबाद भारत जिन्दाबाद जहिए बाबरी मस्जिद जिन्दाबाद जिन्दाबाद संसद में असदुद्दीन OEC का बाबरी मस्जिस जिन्दाबाद कह देना यह हिंदुस्तान का लोक तंत्र ही है यह सम्विधान ही है जो OEC यह बोलने की हिम्मत कर पाते हैं मोदी इसे रोकते नहीं वो यहां से आगे की लाइन खीचना जानते हैं नरिंद्र मोदी ने आज संसद में राम राम कम किया यह काम अपनी पार्टी के निताओं पर छोड़ दिया